नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है TV9 bharatvarsh के इस मंच पर जो सरयू किनारे राम की पैड़ी पर अयोध्या में है। एक 8 वर्ष का बालक सूरज तिवारी जब 12 साल की अवस्था में बनता है, पहुंचता है तो महंत सूरज दास बन जाता है, वो भी हनुमानगढ़ी का महंत। और वो महंत सूरज दास जी इस वक्त हमारे साथ हैं। एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए महंत सूरज दास जी का।
जय श्री राम, जय हनुमान जी।
सूरज दास जी, आपका बहुत स्वागत है tv9 bharatvarsh के इस मंच पर। आप हनुमान गढ़ी के महंत हैं, मात्र 12 साल की अवस्था में यह चमत्कार कैसे हुआ?
ये विशेष हनुमान जी की कृपा है हमारे ऊपर।
कैसे?
अब उनकी कृपा ना होती तो हम उनके चरण में सेवक क्यों बनते हैं?
लेकिन कुछ बताइए हमारे दर्शकों को, आपकी उम्र 12 साल ही है ना?
जी जी।
और 8 साल में आप घर से निकले।
जब हम घर पर रहते थे, सभी भैया पढ़कर आते थे, सभी लोग डोरेमोन और पिक्चर ये सब देखते थे, पर हम जब टाइम पाते थे तो लोग कुछ कांड देखते थे। तो वहीं से हमको प्रेरणा मिली कि अगर इतने छोटे-छोटे बालक भगवान के स्वरूप में इतना बड़ा बड़ा काम कर सकते हैं तो क्यों ना हम अपनी पूरी ज़िंदगी हनुमान जी की सेवा में ही लगा दें।
क्या बात है, 8 साल की उम्र में इतना विवेक और इतना ज्ञान होना ही अपने आप में अद्भुत है। ज-, जाहिर सी बात है आप पे कृपा तो है ही प्रभु की। लेकिन अभी आपका क्या रूटीन है, क्या करते हैं आप?
बस हनुमानगढ़ी में रहता हूँ, सुबह उठता हूँ तो स्नान ध्यान होता है, उसके बाद भजन वजन होता है थोड़ी देर, उसके बाद हनुमान जी की सेवा में लग जाते हैं, फिर शाम हो जाती है।
आजकल तो अयोध्या में उत्सव का माहौल है। भगवान राम अपने मंदिर में 500 साल बाद दिव्य मंदिर में लौटे हैं। पूरी अयोध्या एकदम राममय है। आपके मन में क्या भाव है?
हम सब लोग अयोध्या निवासी जितने हैं अपने आप को गर्वशाली मानते हैं और हमारे सबके लिए सौभाग्य की बात है, पूरे उत्तर प्रदेश के लिए सौभाग्य की बात है कि राम भगवान टेंट से अपने महल में जा रहे हैं। इससे बड़ा खुशखबरी और कोई हो नहीं सकता।
आपने टेंट में दर्शन किए हैं उनके?
जी, हम सब लोग टेंट में जब दर्शन करने जाते थे तो बहुत चेकिंग लगती थी, मोबाइल, घड़ी, पर्स वगैरह वगैरह सब रखवा लेते थे वहाँ। और अब योगी जी के, मोदी जी के सरकार में हम रामलला का दर्शन बड़े सौभाग्य से खुलकर कर सकते हैं।
योगी जी की सरकार में, मोदी जी की सरकार में, मतलब?
मतलब पहले शासन यहाँ बहुत टाइट था, दर्शन नहीं करने देते थे, लाइन लगती थी। अब पता नहीं क्या हनुमान जी की कृपा, श्री राम की कृपा हो गई कि जब से ये सरकार आई तब से हम सब लोग भव्यता से जाते हैं, दर्शन करते हैं और पूजन करते हैं। न कोई रोकने वाला है, न कोई टोकने वाला है।
बारह साल की उम्र में आप योगी और मोदी सरकार पर भी कमेंट कर रहे हैं मतलब आपका राजनीति में भी दिल, दिलचस्पी है आपकी। लेकिन अच्छा बोलिए, क्या बोल रहे हैं?
योगी जी से दिलचस्पी है बस।
योगी जी से दिलचस्पी है।
जी। एक एक ऐसे ही सीएम हैं जो हर हफ़्ते एक बार, दो बार आते हैं।
योगी जी
सभी धनातन जो अयोध्या में साधु संन्यासी सभी लोग हैं, सबका ध्यान देते हैं और सबसे मिलते हैं और सबकी बातें रखते हैं, सुनते भी हैं।
अच्छा योगी जी को आप इतना फॉलो करते हैं।
जी, फॉलो नहीं, हम मतलब हाँ एक प्रकार के वो हमारे गुरु के रूप में देखते हैं।
आपकी मुलाकात हुई है कभी? हनुमानगढ़ी तो आते हैं वो।
जी जी, एक दो बार हुई है, दो बार तीन।
क्या बातचीत हुई?
वो पर्सनल बातें हैं, वो हमारी और उनकी ही बातें हैं।
महाराज जी, आप बारह साल में बहुत आप आ, आ, काफ़ी मैच्योर हैं, लेकिन कुछ तो कहा होगा ना आपने उनसे, या उन्होंने आपसे कहा होगा कि बहुत अच्छा कर रहे हो।
जी जी, बोले बहुत अच्छा कर रहे हो, आपको क्या क्या पसंद है और यहाँ कैसे व्यवस्था है, यही सब।
और अब योगी जी से आप मिल लिए हैं तो क्या मोदी जी से मिलने का मन है?
जी, मोदी जी से मिलने का मन है, पर अभी हमको यही सोचने की बात है, निमंत्रण नहीं मिला हुआ है। फिर भी हम खुश हैं कि हमारे राम अयोध्या में ही हैं, हम दर्शन करने जाएँगे।
अगर मोदी जी से कुछ कहना चाहेंगे तो क्या कहेंगे?
मोदी जी से यही कहना चाहते हैं कि जो नहीं आना चाहते थे उनको निमंत्रण मिला हुआ है, तो क्यों ना हम सबको भी निमंत्रण मिले।
एक चीज मैं पूछना चाहता हूं, आपको योगी जी पसंद हैं, क्या आप योगी की तरह बनना चाहते हैं और राजनीति में आना चाहते हैं?
नहीं, हम राजनीति में नहीं आना चाहते हैं, पर उनका कुछ शिक्षा हमारे काम का है, जैसे वो बाल ब्रह्मचारी हैं और हमारे हनुमान जी भी बाल ब्रह्मचारी थे, तो इसीलिए हम भी बाल ब्रह्मचारी ही रहेंगे।
हाँ। हाँ, आप बाल ब्रह्मचारी ही रहेंगे।
जी।
राम पर क्या अध्ययन है आपका? भगवान राम को लेकर आपने क्या अध्ययन किया है?
उनका जो सरल भाव था और उनका जो सबको मान्यता देना था, ये हमको बहुत अच्छा लगता था।
पूरी दुनिया में 300 तरह की रामायणें लिखी गई हैं, 70 से ज्यादा देशों में राम कथाओं की जड़ें मिलती हैं और ढाई हजार से ज्यादा लोक कथाएं हैं जो राम कथा से मिलती जुलती हैं। आपने कितनी पढ़ी हैं और कितना ज्ञान अर्जित किया है?
अभी कर्म कांड चल रहा है, पर इतना हम जानते हैं कि हनुमान जी और राम जी हमारे हैं, हम उनके हैं और हम उनको समझते हैं, उनकी कृपा हमारे ऊपर है।
आप हनुमान जी के भक्त हैं तो कुछ सुनाइए सुंदरकांड से हमारे दर्शकों के लिए।
जी। हनुमान चालीसा सुना दें।
बिल्कुल सुनाइए।
श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनउँ रघुबर बिमल जसु जो दायक फल चार। बुद्धिहीन तनु जान के सुमरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देव मोहि हरहु कलेस विकार।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बलधामा, अंजन पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमत निवार सुमत के संगी। कंचन वरण विराट सुवेशा, कानन कुंडल कुंचित केसा।
केसा।
हाथ वज्र और ध्वजा विराज, कांधे मूज जनियो साज। शंकर सुमन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करबे को आतुर। प्रभु चरित सुने बुक रसिया, राम लगन सीता मन बसिया।
अमन बसिया।
सूक्ष्म रूप धर सियहि दिखावा, विकट रूप धर लंक जरावा। भीम रूप धर असुर संहारे, रामचंद्र के काज संवारे। लाए सजीवन लखन जी आए, श्री रघुवीर हरस उर लाए। रघुपत की बहुत बड़ाई, तुम मम प्रिय भरत संभाई। सहस बदन तुमरो जस गाम, अस कहि श्रीपत कंठ लगाम। संकादिक ब्रह्मादि मुनीसा, नारद सारद सहित अहिसा। जम कुबेर दिगपाल जहाँ ते, कब को विद कह सके कहाँ ते। तुम उपकार सुग्रीव कीना, राम मिलाए राजपद दीना। तुम्हारो मंत्र विभीषण मान, लंकेश्वर भाई सब जुग जान। जोग भानु ताय मधुर फल जानु। प्रभु मुद्रिका मेलि माही, जलद लाद गए अचरज नाही। दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुमरे तेते। राम दुआरे तुम रखवारे, होत न आज्ञा बिन पैसारे। सब सुख लाए तुम्हारी शरण, तुम रक्षक का हो को डरना। अपन तेज समारो आप, तीनों लोक आप से कापे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे।
महावीर जब नाम सुनावे,
नसे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत पीरा।
हनुमत बलबीरा।
संकट से हनुमान छुड़ावे, मन क्रम बचन ध्यान जो लावे। सब पर राम तपस्वी राजा, तिनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे। चारों जुग प्रताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत तुम रखवारे। असुर निकंदन राम दुलारे, अष्ट सिद्ध नवनिध के दाता। असबर दीन जानकी माता, राम रसायन तुमरे पासा। सदा रहो रघुपति के दासा, तुमरो भजन राम को भावे। जन्म जन्म के दुख बिरसावे, अंत काल रघुबर पुर जाई। जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई, और देवता चित न धरे। हनुमत से सर्व सुख करे, संकट कटे मिटे सब पीरा।
क्या बात है।
जो सुमरे हनुमत बलबीरा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करूं गुरुदेव की नाही।
गुरुदेव की नाई,
जो सत बार पाठ कर कोई, छूटे बिंद महा सुख होई। जो या पढ़े हनुमान चालीसा, होय सिद्ध साक्षी गौरीसा। तुलसीदास सदा हर चेरा, कीजय नाथ हृदय महडेरा। पवन तनय संकट हरण, मंगल मूरत रूप।
मंगल मूरत रूप,
राम लखन सीता सहित हृदय बसो सुर भूप।
हृदय बसई सुरभूप।
सियापत रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापत महादेव की जय।
चंद्र की क्या बात है। आप सब में से कुछ लोगों को भरोसा नहीं हो रहा होगा कि 12 साल का एक लड़का कैसे महंत हो सकता है। देखा आपने, एक बार जोरदार तालियां तो बनती है इनके लिए।
जय जय श्री राम।
महाराज जी, आपने अब बहुत सुंदर हनुमान चालीसा का पाठ किया, मन मोह लेने वाला। रामचरित मानस से भी कुछ पंक्तियां सुना सकते हैं क्या हमें? दो पंक्तियां बिल्कुल सुना दीजिए।
स्तुति सुना दें। भय प्रगट कृपाला दीन दयाला, कौशल्या हितकारी, हर्षित महतारी मुनि मनहारी, अद्भुत रूप निहारी, लोचन अभिराम तनु घन श्याम, निज आयु भुज चारी, भूषण वनमाला नयन विशाला, शोभा से दुखरारी, कर दोई कर जोरी आस्तुति तोरी, कही विधि करूं अनंता, माया गुण ज्ञान तेथ यमान, वेद पुराण बनंता।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। महाराज जी के लिए एक बार फिर से जोरदार तालियां। लेकिन महंत सूरज दास, आपकी उम्र 12 साल है, 12 वर्ष।
जी। जी जी।
12 वर्ष की उम्र में बालक वीडियो गेम खेलते हैं, माँ बाप के साथ जाते हैं बाहर, वो फि-, फिल्में देखते हैं। ओटीटी पर आजकल फिल्मों का दौर शुरू हो गया है, पिज्जा खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं, बच-, दोस्तों के साथ खेलते हैं। आपका भी तो मन करता होगा कभी ये सब करने का।
आज के चार पाँच साल पहले मतलब हमारे सुनने में आया था कि भागवत कथा हो रही है, चना चौराहा हनुमंत कुटी मिसरौली। तो हम सोचे कि एक बार चले भागवत सुनाए।
हाँ।
तो वहाँ गए तो भागवत नहीं श्री रामचरितमानस का पाठ हो रहा था और राम कथा हो रही थी।
हाँ।
तो वहाँ हमने लवकुश कांड के बारे में सुना और राम जी के मतलब बारे में सुना और देखा, मतलब इतना अच्छा हमको लगा। और वहाँ मतलब मंदिर जो है वो बहुत स्वच्छ और बहुत साफ और बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। वहाँ के श्री श्रीपद दास जी महाराज हमारे गुरु हैं, हम उन्हीं के सानिध्य में रहते हैं, उन्हीं की विशेष कृपा है जो आज हम इस मंच पे बैठे हैं।
हम्म। हम्म। नहीं, वाकई आप पे बहुत कृपा है आपके गुरु की और आपके ऊपर प्रभु की। लेकिन अचानक से आपके मन में ये भाव कहाँ से आया? घर वालों को जब आपने कहा कि भाई मुझे जाना है इस लाइन में, मुझे साधु बनना है, मुझे महंत बनना है, तो क्या कहा उन्होंने?
उन्होंने कहा, एक बार तो बोले कि मत जाओ, साधु मत बन जाओ, घर पे रहो, साथ में रहो। लेकिन हमने कहा नहीं, हम पांच भाई हैं, चार भाई हमारे गुजरात में रहते हैं। हमने कहा चार भाई कमा रहे हैं, अपना सब कुछ चल रहा है, हम भगवान की ही सेवा में क्यों ना चले जाएं। और हम चाहते हैं कि हर हिंदू घर से एक भाई भगवान के सेवा में उपस्थित होना चाहिए हरदम।
अरे बड़ी, बहुत बड़ी बात कह दी आपने।
जय।
बहुत बड़ी बात कह दी आपने। आप, आपकी माता जी ने क्या कहा जब आपने कहा आपको साधु बनना है?
माता जी मतलब उनसे ये नहीं बताया कि हम साधु बनने जा रहे हैं, उनसे बताया कि हम शिक्षा लेने जा रहे हैं।
और आज उनको मालूम है कि आप महान बन गए?
जी, आज उनको मालूम है और रोती भी हो और खुश भी होती हैं।
खुश होती हैं?
जी।
क्या कहती हैं?
ये कहती हैं कि चलिए हमारा एक बेटा कम से कम भगवान के शरण में है, इसीलिए पूरा सात पीढ़ी उद्धार हो जाएगा।
क्या बात है। मेरे मतलब मेरे पास तो शब्द नहीं है आपकी तारीफ करने के लिए, लेकिन फिर भी आज की आपने कहा कि हर हिंदू घर से एक बच्चा जाए और साधु बने, क्या आजकल की युवा पीढ़ी के लिए भी कोई संदेश है आपके मन में, कुछ कहना चाहते हैं आप?
यही संदेश है कि जो बच्चे हरदम मोबाइल लेकर और टीवी पे गेम देखते रहते हैं और पिक्चर देखते रहते हैं, फालतू की इधर उधर घूमते हैं, बात करते हैं, उनको अगर हमार रिक्वेस्ट करते हैं हम उनसे कि दिन भर के बीच में सिर्फ एक घंटा भगवान की भक्ति करें तो उनका पूरा उद्धार हो जाएगा, बेड़ा पार हो जाएगा।
क्या बात है। कितनी पढ़ाई की आपने?
अभी पढ़ाई चल रही है संस्कृत से।
और वैसे जब आठ साल तक थे तब गए थे स्कूल?
जी, दो दो तीन क्लास पढ़े हैं।
दो तीन क्लास।
जी।
क्या क्या किन किन विषयों का ज्ञान है आपको?
हिंदी, गणित, विज्ञान, यही सब। मतलब हम इंग्लिश शुरू से नहीं पढ़ते थे और ना हमको पसंद थी इंग्लिश, क्योंकि हमारा राष्ट्र हिंदी है। जी।
आपको अंग्रेजी पसंद ही नहीं है?
जी, अंग्रेजी पसंद ही नहीं है।
तो जो लोग अंग्रेजी में बात करते हैं उनको तो बड़ा पढ़ा लिखा माना जाता है।
नहीं, वो उनको पढ़ा लिखा मानते होंगे, पर हम उनको मानते मतलब हमसे कोई मतलब नहीं, हम उनको ध्यान ही नहीं देते।
अच्छा।
जी।
<laughs> महाराज जी, एक सवाल और, राजनीति पे आपका बड़ा इंटरेस्ट है। 22 जनवरी के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए बड़ा विवाद हो गया है। कुछ लोग कह रहे हैं हम नहीं आएंगे, कुछ कह रहे हैं कि नहीं हमें आना नहीं है, ये अधूरा मंदिर है। उनके लिए आप क्या कहेंगे?
हम यही कहेंगे कि राम भगवान जब खुले में थे और टेंट में थे तब तो कोई आया नहीं, ध्यान नहीं दिया। अब भगवान अपने महल में जा रहे हैं तो इससे खुशी की बात कोई हो नहीं सकती। और जो नहीं आना चाहते हैं ये उनका भ्रम है कि राम भगवान के शरण में आ जाएं। वो कम से कम खुले मैदान में थे, अब वो महल में जा रहे हैं, इससे बड़ी उनके लिए खुशी क्या हो सकती है।
आप भी बहुत खुश दिख रहे हैं मुझे।
जी, हम सब लोग बहुत खुश हैं, बहुत उल्लास है और हनुमान जी के सेवक हैं। हम राम जी के भी दर्शन करने जाते हैं।
तो चलिए, अब क्योंकि प्रोग्राम लगभग खत्म हो चुका है, जाते जाते हमारे दर्शकों के लिए कोई स्तुति सुना दे और वहीं पर इसी नोट पर हम प्रोग्राम अपना खत्म करेंगे।
श्री रामचंद्र कृपाल भजन मन हरण भव भय दारुणम नव कंजलोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम कंदर्प अंगड़ित अमित छवि नव नील नीरद सुंदरम पटपीतमानव तड़ित रुचि सुचि नौमि जनक सुतावरम भजो दीन बंधु दिने सदान दैत्यवंश निकंदनम रघुनंदयानंद कंद कौशल चंद दशरथ नंदनम सिर मुकुट कुंडल तिलक चारु दारु अंग विभूषणम आजा न भुज सर चापधर संग्राम जित खणदूषणम इत वदे तुलसी दास शंकर शेष मुनिमन रंजनम मम हृदय कंज निवास कुरु कामादि खलदल गंजनम मनुजाहि राचो मिला ही सोवर सहज सुंदर सावरो करुणा निधान सुजानशील इसने हुजानत रावरो।
भज मन हरण भाव भय दारुण कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम जी। क्या बात है, जोरदार तालियों के साथ महाराज जी का एक बार अभिनंदन किया जाए। इतनी कम उम्र में इतना ज्ञान, इतना विवेक, इतनी मैच्योरिटी शायद ही किसी में आपने देखी हो। Mahant Suraj Das TV9 bharatvarsh के स्टेज पर थे, आपसे बात कर रहे थे। बहुत बहुत आपका शुक्रिया, बहुत बहुत आपका आभार महाराज जी, आपने अपना वक्त हमें दिया। बहुत बहुत आभार।
जय श्री राम, जय हनुमान जी।